नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम डिस्कस करेंगे इंडियन नेवल शिप विक्रांत के बारे में, जो इंडिया का पहला Indigenous Aircraft Carrier बनने वाला है, मतलब made in India aircraft carrier. तो इस पर्टिकुलर न्यूज में से एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में जितने भी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है वो सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। तो बिना टाइम वेस्ट के शुरुआत करते हैं। सबसे पहले न्यूज में क्यों आया था? देखिए, न्यूज में इसलिए आया था, the much awaited sea trials of India's maiden indigenous aircraft carrier started. ये न्यूज हम कवर भी किए थे। देखिए, इस Indigenous Aircraft Carrier का कोड दिया हुआ है I A C one. I A C मतलब Indigenous Aircraft Carrier. नाम क्या है? INS Vikrant. देखिए, इंडियन नेवी ने पहले भी Aircraft Carriers यूज किया है। सबसे पहले Aircraft Carrier था INS Vikrant. ये जो विक्रांत अभी बन रहा है इसका नाम भी INS Vikrant ही है, जो इंडिया का पहला Aircraft Carrier था। इसके बाद आया था आईएनएस विराट। जब विराट डिकमीशन हुए इसके बाद आया INS Vikramaditya. INS Vikramaditya जो है अभी भी सर्विस में है, ठीक है। अब देखिए, ये जो Indigenous Aircraft Carrier है I A C one, INS Vikrant, इसको बना कौन रहा है? कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड, केरला में कोची में लोकेटेड है। One of the largest public sector undertaking है, ये भी आप ध्यान दीजिएगा। अब ये शिप का डिजाइन कौन किया? इंडियन नेवी का डायरेक्टरेट ऑफ नेवल डिजाइन ने किया है, राइट। आप देखिए, इस पर्टिकुलर Aircraft Carrier में काफी सारी स्पेशलिटीज है। एक तो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इंडक्ट होगा, दूसरा इसमें स्पेशलाइज्ड कैबिन्स होंगे वीमेन ऑफिसर्स के लिए। देखिए, अभी तक क्या है, इंडियन नेवी में वीमेन ऑफिसर्स तो है पर कोई वारशिप्स में इन्हें डिप्लॉय नहीं करते हैं। अब इंडियन नेवी का ऐसा प्लान है वीमेन ऑफिसर्स को भी वारशिप में डिप्लॉय करने का, तो इसलिए ये जो नया Indigenous Aircraft Carrier बन रहा है इसमें स्पेशलाइज्ड कैबिन्स होंगे वीमेन ऑफिसर्स के लिए। तो अब तो सी ट्रायल स्टार्ट हुआ है, एक साल के अंदर ये इंडियन नेवी में कमीशन हो जाएगा, ऐसा रिपोर्ट्स कह रहा है। अब दोस्तों प्रोडक्ट एक बार डिस्कस करते हैं। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। 1999 में प्रोजेक्ट पी सेवेंटी वन लॉन्च हुआ था to build air defence ship. 2003 में Aircraft Carrier प्रोजेक्ट को गवर्नमेंट नोट मिल गया। फिर 2006 में नेवी ने डिसाइड किया ADS should be change to indigenous aircraft carrier, मतलब प्रोजेक्ट पी सेवेंटी वन में हमें एयर डिफेंस शिप नहीं बल्कि Indigenous Aircraft Carrier चाहिए। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताइए प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव आई क्या होता है। 2009 में की लेइंग सेरेमनी हुआ। देखिए दोस्तों, जब एक शिप का प्रोडक्शन होता है सबसे इंपॉर्टेंट एक माइलस्टोन होता है कील लेइंग सेरेमनी। कील मतलब एक शिप का बेसिक स्ट्रक्चर आप बोल सकते हो, बैकबोन ऑफ the ship, जिसके ऊपर शिप का पूरा स्ट्रक्चर बनता है। जैसे गाड़ी में चेसिस होता है ना दोस्तों, वैसे शिप का कील होता है, राइट।
2011 में floated out of the dry dock. देखिए शिप का प्रोडक्शन होता है ड्राई डॉक में। अब ये ड्राई डॉक क्या है मैं आपको एक बार समझा देता हूँ। ये देख रहे हैं आप एक डॉकयार्ड, डॉकयार्ड में ये जो देख रहे हैं ना दोस्तों, ये है ड्राई डॉक जिसके ऊपर शिप बनता है। अब देखिए इसमें फिर शिप का पूरा काम खत्म होने के बाद सी ट्रायल्स के लिए जब भेजना होता है तब इसमें पूरा पानी भर देते हैं, जैसे इसमें आप देख सकते हो, ठीक है, ऐसे पूरे पानी भरेगा, फिर सी के लेवल में आ जाएगा पानी, फिर इसको इधर से बाहर की तरफ खींच के ले जाएगा। तो ये बोला जा रहा है 2011 में सबसे पहले इसको ड्राई डॉक से बाहर किया था, 2013 में लॉन्च किया, हाँ, 2020 में harbour and basin trials completed. जो हार्बर ट्रायल्स होता है, बेसिंग ट्रायल्स होता है, ये सब के बारे में डीप जाने की कोई जरूरत नहीं है। फिर 2021 में सी ट्रायल शुरू हुआ, ठीक है। तो बेसिकली मैं यही कहना चाह रहा हूं, 2021 में सी ट्रायल्स जब शुरू हुआ उससे पहले की इंपॉर्टेंट माइलस्टोन्स क्या क्या है ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब 2022 में it is expected to be commission, अगर सब कुछ सही रहा तो। अब दोस्तों इंडिजीनियस Aircraft Carrier 1 के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स जो कमीशन होने के बाद INS Vikrant के नाम से जाना जाएगा। देखिए it is the first aircraft carrier designed and built in India and design कौन किया? Indian Navy directorate of naval design. अब देखिए इसकी जो पूरी लेंथ है 262 मीटर्स है एंड विड्थ है 62 मीटर्स, वेट है 40,000 टन, पूरी डेक 14 डेक है, मतलब ऊपर से नीचे तक 14 डेक है। इसकी पूरी हाइट 59 मीटर्स है, इधर से लेके इधर तक, ठीक है। अब क्रू कितना अकोमोडेट कर सकता है? 1700, कंपार्टमेंट से 2300, टॉप स्पीड है 28 नोट्स, पूरी एंड्योरेंस है 7500 नॉटिकल माइल्स। अब कौन कौन से वेपनरी यूज होंगे इसमें ये अभी तक इंडियन नेवी ने रिवील नहीं किया है, फिर भी एक्सपेक्टेड है जो आईएनएस विक्रमादित्य में है वो सब तो होगा ही। देखिए 34 fixed wing and rotary aircraft होगा। फिक्स्ड विंग मतलब वही एयरक्राफ्ट होता है जिसका विंग्स फिक्स रहता है, नॉर्मली जिसको हम एरोप्लेन बोलते हैं ना। एंड रोटरी मतलब जो हेलीकॉप्टर्स है, यहां आप देख सकते हो। एंड मिग 29 के होगा, कमो 31, अमेरिकन बिल्ट MH-60R होंगे और indigenously built advanced light helicopters भी होंगे। ठीक है दोस्तों, यह है INS Vikrant के बेसिक डिटेल्स। अब दोस्तों सिग्निफिकेंस ऑफ Aircraft Carriers, जितने कंट्रीज है जिनके पास नेवी है वो सारे Aircraft Carriers बनाने के पीछे है। क्यों? वो लोग ये समझते हैं it is one of the most potent marine assets for a nation. सबसे पोटेंट मरीन एसेट है एक aircraft carrier. United States of America के पास इन सर्विस में करीब 11 Aircraft Carriers है, चाइना के पास 2 है, यूके के पास 2 है। अब जैसे INS Vikrant कमीशन हो जाएंगे हमारे पास भी 2 Aircraft Carrier होंगे, हम भी वो एलिट क्लब में ज्वाइन हो जाएंगे जिनके पास पावरफुल नेवीज है। अब Aircraft Carrier का सबसे खासियत क्या है? They can carry out air dominant operations. इसी तरह एयरक्राफ्ट पार कर सकता है, टेक ऑफ कर सकता है, लैंड कर सकता है, रोटरी, फिक्स्ड विंग वगैरह। तो कहीं भी जाके आप एयर डोमिनेंट ऑपरेशंस करा सकते हो।
Many experts consider having an aircraft carrier as essential to be considered a blue water navy. Basically अगर एक पावरफुल नेवी कंसिडर करना है तो हमारे पास Aircraft Carriers होनी चाहिए। एक के सिवा अगर दो होने से हम और पावरफुल नेवी बन जाएंगे। An aircraft carrier generally leads as the capital ship of a carrier strike और बैटल ग्रुप। जब भी एक स्ट्राइक होता है, एक बैटल ग्रुप बनता है, एक फ्लीट ऑफ शिप्स का कैपिटल शिप माना जाता है Aircraft Carrier को। जब भी Aircraft Carrier सेल आउट करते हैं ना दोस्तों, इसके साथ साथ दूसरे टाइप ऑफ शिप्स भी जाते हैं, जैसे डिस्ट्रॉयर्स है, मिसाइल क्रूजर्स है, फ्रिगेट्स है, सबमरीन्स है एंड सप्लाई शिप्स जो है, सभी इनको एस्कॉर्ट करते हैं। इसका मतलब यह है Aircraft Carrier एक कैपिटल शिप जैसे काम करते हैं, सबसे वल्नरेबल भी है। अगर कोई भी एक एनिमी कंट्री हमारे एसेट्स के ऊपर अटैक करेंगे तो सबसे पहले किसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट करेंगे? Aircraft Carriers के ऊपर। इसलिए हमेशा जब भी Aircraft Carrier बाहर जाता है ना, destroyers, missile cruisers, frigate, submarines etcetera इनको एस्कॉर्ट करते हैं। अब दोस्तों INS Vikrant नाम देने के पीछे क्या है? देखिए मैंने आपको पहले ही बोला था INS Vikrant हमारा पहला Aircraft Carrier था जो हम यूनाइटेड किंगडम से 1961 में खरीदे थे। एंड INS Vikrant 1971 war with Pakistan में एक स्टेलर रोल प्ले किए थे, that led to the birth of Bangladesh. तो इसी मेमोरी में हम हमारे पहला Indigenous Aircraft Carrier को INS Vikrant नाम दे रहे हैं। अब देखिए दोस्तों, जैसे INS Vikrant कमीशन हो जाएंगे, हम एक Elite Club of Nations में ज्वाइन करेंगे जो इंडिजिनियसली Aircraft Carriers बना सकते हैं, जैसे USA, China, Britain, Russia, France etcetera, right. अब दोस्तों finally will India build more carriers? देखिए जैसे IAC 1 अगले साल कमीशन हो जाएंगे और INS Vikrant बनेंगे तो हमारे पास दो Aircraft Carriers होंगे, एक तो INS Vikramaditya जो ऑलरेडी सर्विस में है और जो आने वाले विक्रांत। अब बात यह चल रहा है कि क्या हमें और एक कैरियर की जरूरत है? 2015 से इंडियन नेवी सेंट्रल गवर्नमेंट को कन्विंस करने की कोशिश कर रहा है कि हमें और एक कैरियर की जरूरत है। एंड नाम भी प्रपोज्ड है INS Vishal, which is intended to be a giant 65,000 ton vessel. मतलब जो INS विशाल अगर बनेंगे तो ये IAC 1 से भी एंड INS Vikramaditya से भी काफी बड़ा होगा। पर इसके लिए दोस्तों पैसे बहुत लगता है। INS Vikrant बनाने में टोटल 23,000 करोड़ लगे थे, तो INS विशाल अभी बनाना है तो उसे भी ज्यादा पैसे लगेंगे। पर बात यह नहीं, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हमारे जनरल बिपिन रावत साहब ने यह बोला है, investing in another aircraft carrier is not wise. उनका कहना यह है इसके अलावा हमें लक्षद्वीप और अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स को अनसिंकेबल नेवल एसेट्स बनाना चाहिए। मतलब Lakshadweep and Andaman and Nicobar islands strategically important area है, तो इसके ऊपर आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, उनको अनसिंकेबल नेवल एसेट्स बनाओ। देखिए वैसे इंडियन नेवी का एक बेस है अंडमान एंड निकोबार में, कई सारे आइलैंड्स में भी है, लक्षद्वीप में भी है, पर इतने डेवलप नहीं है।
अंडमान में तो फिर भी डेवलप्ड है, फिर लक्षद्वीप में इतने डेवलप नहीं है। तो इनको और अनसिंकेबल नेवल एसेट्स बना देना चाहिए, उसमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, ना कि एक थर्ड Aircraft Carrier के लिए। पर देखिए दोस्तों, पर नेवल एक्सपर्ट्स का कहना यह है, to defend the vast Indian Ocean region persistent air power is required day and night. जो करंट जियोपॉलिटिकल डेवलपमेंट्स है वो देखने से हम, हमें यह पता चलता है हमारी इंडियन ओशन रीजन को अगर हमें डिफेंड करना है तो परसिस्टेंट एयर पावर चाहिए डे एंड नाइट के लिए। A third carrier will provide the Navy with such capability which will be essential in future. तो फ्यूचर में एक थर्ड कैरियर की जरूरत तो पक्का है, क्योंकि जो जियोपॉलिटिकल डेवलपमेंट्स अभी हो रहा है, चाइना की इन्फ्लुएंस है, पाकिस्तान की इन्फ्लुएंस है, चाइना एंड पाकिस्तान की दोस्ती है, ये सब की वजह से हमारी इंडियन ओशन रीजन को अगर अच्छी तरह हमें डिफेंड करना है, प्रोटेक्ट करना है, तो थर्ड कैरियर की जो जरूरत है हम उसको अवॉइड नहीं कर सकते। ये नेवी एक्सपर्ट्स का कहना है। तो दोस्तों finally that's the end of it. ये वीडियो मैं इधर फिनिश कर रहा हूँ। आई होप आपको INS VIKRANT के बारे में, Aircraft Carriers के बारे में कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस एंड कमेंट्स जो है आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। Harshit Dwivedi dot com website visit कीजिए डेली न्यूज़ कंपाइलेशंस के लिए। जितने भी इंपॉर्टेंट डेली न्यूज़ है आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में, जितनी भी चीज़ें रिलेटेड चाहिए वो सारी चीज़ें हम वो डेली न्यूज़ कंपाइलेशंस में ऐड करते हैं। तो do visit the website. Thank you for watching. Bye bye, have a nice day.